आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है Orissa power transmission corporation limited में आई हुई है और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरीडे government job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे वैकेंसीज। तो ये वैकेंसी जो है junior management trainee electrical department में आई हुई है, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है डेट, तो आप जो है यहाँ पे 10 जनवरी से 10 फरवरी तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे वैकेंसीज, तो इसमें जो है यहाँ पे एससी में 12 वैकेंसीज हैं और यूआर में टोटल 28 वैकेंसीज हैं। टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पे 40 वैकेंसीज हैं, जिसमें वोमेन के लिए यहाँ पे 13 वैकेंसीज हैं, राइट। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है ये वैकेंसी जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होगा और ये कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग टर्म का है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और जब आपका कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो आपको जो है यहाँ पे परमानेंट कर दिया जाएगा। तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है यहाँ पे फर्स्ट ईयर आपको जो है ट्रेनिंग पीरियड में रखा जाएगा और सैलरी जो है first year twenty thousand per month की होगी, राइट। और यहाँ पे second year twenty two thousand, third year आपको जो है twenty four thousand two hundred, fourth year twenty six thousand six hundred twenty rupees और यहाँ पे फिफ्थ ईयर जो है twenty nine thousand two hundred eighty five rupees और लास्ट ईयर जो है thirty two thousand two hundred fifteen rupees per month की सैलरी होगी। और जब आपका यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो आपको जो है यहाँ पे परमानेंट कर दिया जाएगा और जब आप परमानेंट हो जाओगे तो यहाँ पे सैलरी जो है forty four thousand nine hundred per month की होगी, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे क्वालिफिकेशन, तो इसमें जो है इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से आपका जो है डिप्लोमा होना चाहिए 60% के साथ। और यदि आप एससी या फिर पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हो तो 50% रिजल्ट होना चाहिए, तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो मिनिमम, राइट। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है एज, तो आप जो है 21 से 32 ईयर तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। और यहाँ पे एज में कुछ छूट मिलेगा, यदि आप एससी कैटेगरी में आते हो तो 5 ईयर, वोमेन यदि आप हो, राइट, तो यहाँ पे 5 ईयर का छूट मिलेगा। और यदि आप यहाँ पे पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हो तो यहाँ पे जो है आपको 10 ईयर तक का एज में छूट मिलेगा, राइट। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है सिलेक्शन प्रोसेस, राइट। तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आपका जो है computer based test and personal interview के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। और यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है टोटल 200 नंबर का होगा, राइट। और इसमें जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जिसमें यहाँ पे 80% आपका क्वेश्चन जो है सब्जेक्ट नॉलेज से होगा और यहाँ पे टेन परसेंट नॉमेरिकल या जीके या एंड आपका जो है रीजनिंग से टेन परसेंट क्वेश्चन होगा और यहाँ पे इंग्लिश नॉलेज से टेन परसेंट क्वेश्चन होगा, राइट। और टोटल तीन घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा और इसमें जो है कोई भी निगेटिव नंबर नहीं है, तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। यदि आप लोग एलिजिबल हो तो फॉर्म को जरूर फिल कीजिए। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है एप्लीकेशन फ़ी। तो यहाँ पे जो है unreserved and S E B C के लिए ten thousand sorry one thousand application fee होगा। और जो student S C S T P W D category में आते हैं उसके लिए यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपका जो है एप्लीकेशन फ़ी होगा, राइट। और पेमेंट आप जो है यहाँ पे debit card, credit card, net banking के माध्यम से कर सकते हो। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे कि फॉर्म फिल करना कैसे है। तो फॉर्म फिल करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पे जाना होगा। इस वेबसाइट पे जाके आपको फॉर्म फिल करना है। फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्टर करना होगा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डाल के, राइट। उसके बाद आपको फॉर्म फिल करना होगा। और यदि आपको फॉर्म फिल करने में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। और यहाँ पे फॉर्म फिल करने में आपको क्या-क्या चीज़ें डॉक्यूमेंट में देने हैं स्कैन करके यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको अच्छे से चेक कर लेना, राइट। और, और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है फॉर्म फिल करने में हो या इस नोटिफिकेशन के बारे में, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो thank you for watching this video.